है दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह ओप्पो के फ़ोन में प्ले स्टोर एड्स को बंद कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, प्ले स्टोर पर आपको सेटिंग करके कुछ देर तक एड्स को ब्लॉक कर सकते हैं, वो कैसे आज मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए गाइस, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, प्ले स्टोर में एड्स को ब्लॉक करने के लिए आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। राइट साइड में आपको अपने प्ले स्टोर अकाउंट का आइकॉन दिखाई देगा, तो उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको ये पेज दिखाई देगा। यहाँ से आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सेटिंग्स पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ से आपको family, parental control, parent guide का ऑप्शन दिखाई देगा, तो उस ऑप्शन पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप उस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो नीचे आपको और भी ऑप्शंस मिलेंगे। यहाँ से आपको पेरेंटल कंट्रोल्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों, अगर आपके ओप्पो के फ़ोन में पेरेंटल कंट्रोल्स ऑफ है तो इसको ऑन कर लीजिए। इसको ऑन करने के लिए बस आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं create content pin, you will use this pin to change the settings for parental controls. तो यहाँ से आपको पिन क्रिएट करना है, तो मैं पिन क्रिएट कर लेता हूँ। जैसे ही आप पिन क्रिएट करेंगे तो ओके पर क्लिक कीजिए और यहाँ से आपको उस पिन को कंफर्म करना है। जैसे ही आप उस पिन को कंफर्म करेंगे तो यहाँ से पेरेंटल कंट्रोल्स ऑन हो जाएगा। यहाँ से आपको ऐप्स एंड गेम्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अलाउ ऑल इंक्लूडिंग अनरेटेड के ऑप्शन को चूज़ करके सेव कर लेना है। तो ठीक इसी तरह आपको मूवीज़ पर क्लिक करके अलाउ ऑल इंक्लूडिंग अनरेटेड को सेव कर लेना है। उसके बाद आपको बैक आ जाना है और यहाँ से आपको सेटिंग्स एप्लीकेशन ओपन कर लेना है। सेटिंग्स एप्लीकेशन जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ से आपको इस पेज को स्क्रॉल डाउन करके गूगल पर क्लिक करना है। जैसे ही आप गूगल पर क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ से आपको एड्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं डिलीट एडवर्टाइजिंग आईडी का ऑप्शन अवेलेबल है। तो यहाँ से इस ऑप्शन पर क्लिक करके अपने आईडी को डिलीट कर दीजिए, क्योंकि गूगल इस आईडी की मदद से आपको एड सजेस्ट करता है। तो यहाँ से इस एडवर्टाइजिंग आईडी को डिलीट कर दीजिए। जैसे आप इन सेटिंग को करेंगे तो आपके ओप्पो के मोबाइल में थोड़ी देर तक एड्स ब्लॉक हो जाएंगे। तो इस तरह आप अपने ओप्पो के स्मार्टफोन में एड्स को बंद कर सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.